Question नंबर एट में इतना ज़्यादा चेंजिंग नहीं है क्वेश्चन नंबर सेवन से, लेकिन आपको पता था चलूँ तो हमें यहाँ पे भी यूँ ही करना होगा कि limit of the function x x tends to three of f of x और ये इक्वल होना चाहिए कि अगर हम फंक्शन के अंदर डायरेक्टली वैल्यू थ्री डाल। अब डायरेक्टली वैल्यू मींस थ्री के x is equal to three, तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं f of x is equal to three अगर हम रखेंगे तो ये हमारे पास एन आ जाता है। यहाँ पे इसका वैल्यू हमारे पास एन है, ठीक है जी। अब एग्जैक्टली थ्री के लिए मुझे क्या करना होगा बेटा, देखें अब यहाँ पर ये थ्री हमें दो तरह से, से डिफाइन हो रहा है कि limit of the function x x tends to three for the function f of x is defined it with right hand and left hand limit. अब RightHandLimit क्या कहती है कि limit x x tends to three positive of f of x जब आपका फंक्शन x ग्रेटर देन थ्री हो, और LeftHandLimit क्या कहती है, limit x x tends to three negative, तो इसका मकसद एफ ऑफ एक्स आपका एक्स लेस देन थ्री हो, ठीक है जी। तो अब इसकी जगह हमें दोनों चीज़ें चेकआउट करनी होंगी, तो उसके लिए हम इन दोनों चीज़ों को एक साथ लेके चलते हैं कि RightHandLimit x x tends to three का positive of f of x और फिर limit x x tends to three का negative of f of x which should be equals to ये हमारे पास ए इसकी जगह पे एन आ जाएगा, ठीक है। तो चलें, RightHandLimit means greater than zero, greater than sorry three. अब ग्रेटर देन थ्री हमारे पास नीचे वाला ये दे रहा है, तो हम इसकी जगह कुछ यू रख देंगे, ठीक है, लेट्स सी। तो इसकी जगह हम रख देंगे, ये बहुत ऊपर चला गया मैं, तो इसकी जगह हम रख देंगे नीचे वाला फंक्शन। यहाँ पे हम लिखेंगे limit x x tends to three, अब प्लस ना दें क्योंकि इसने का काम था फंक्शन बताना, तो इसने बता दिया माइनस के two x plus nine which should be equals to limit. इसका मकसद है लेस देन थ्री, तो लेस देन थ्री हमारे पास एम एक्स डिफाइन हो रहा है, हम x x tends to three that could be m x which is equals to n.
ठीक है, अब इसमें आप थ्री रखते हैं, तो थ्री जब आप इसमें रखेंगे माइनस के टू इंटू थ्री प्लस के नाइन, और इसमें आप थ्री रखेंगे तो this could be three m which, which is equals to n. So 3 twos are, that could be minus 6 plus 9 and 3m and which is equals to n. 3 अब आप इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये आपके पास 3 आ जाएगा, and that is what 3 of m और is equals to n. तीन फंक्शन आ गए। इसका मकसद है कि आप 3m को बराबर 3 के भी ले सकते हैं और n वाला वैल्यू भी आप 3 के इक्वल ले सकते हैं, इसको इससे और इसको भी इससे ही। तो यहाँ से अगर आप इवैल्यूएट करें तो m का वैल्यू आपके पास वन आया और यहाँ से n का वैल्यू आपके पास डायरेक्टली थ्री आया, तो इसके m और n के वैल्यू आपके पास थ्री एंड वन हो जाएंगे। तो ये आपके पास क्वेश्चन नंबर एट का पहला पार्ट था। तो सेकंड पार्ट इसका एज अ होमवर्क कर लें, देख लें, अगर आपको आ सकता है, नहीं आता तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मुझसे पूछ सकते हैं। लाइकली सेम आपके पास क्वेश्चन नंबर नाइन भी आपका होमवर्क है। तो यहाँ पर हमारे पास चैप्टर नंबर टू आपका कंप्लीट हुआ जाता है। सो फिर हम मिलेंगे चैप्टर नंबर थ्री में। So chapter number three we will be uploading soon. So must subscribe my channel. Thank you. अल्लाह हाफिज़।